हेलो दोस्तों, how are you all? You are watching our YouTube channel BeLAWgical and this is me Mohit Lisari. दोस्तों, kesvananda bharti जी, kesvananda bharti जी अब हमारे बीच नहीं रहे हैं। 80 साल की उम्र में इनका निधन हो गया है। और ये वही kesvananda bharti हैं जिनके बारे में आपने एक केस सुना था, kesvananda bharti versus state of Kerala, जो कि 1973 का केस है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि kesvananda bharti जी थे कौन, ये केस क्या था, इसके इश्यूज़ क्या थे, इसके जजमेंट क्या थे। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। और दोस्तों, अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है then please hit the red button अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, केरला जो स्टेट है उसकी एक डिस्ट्रिक्ट है कसोरगढ़ डिस्ट्रिक्ट, और उस कसोरगढ़ डिस्ट्रिक्ट का एक गांव है एडनीर गांव। एडनीर गांव में एक मठ है, एडनीर मठ। तो इस एडनीर मठ के संचालक थे हमारे kesvananda bharti जी, ठीक है। और एक आर्टिकल होता है हमारे पास 26 हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, जिसमें बात की गई है freedom to manage religious affair. जितने भी धार्मिक मामले हैं, जितने भी धार्मिक अफेयर हैं, रिलीजियस अफेयर, इनको कैसे मैनेज किया जाएगा, जितनी भी रिलीजियस प्रॉपर्टीज़ होंगी उनको कैसे मैनेज किया जाएगा, उनको कैसे मेंटेन किया जाएगा, और उसमें गवर्नमेंट का कोई इंटरफेरेंस भी नहीं होगा, ठीक है। ये आर्टिकल 26 बोलता है। अब हुआ क्या, एक नाना पालकीवाला थे, एक बहुत बड़े जूरिस्ट थे, ठीक, 2002 में उनका भी निधन हो गया था। वो स्वामी जी के पास में गए और उन्होंने कहा कि आपके आर्टिकल 26 का हनन हो रहा है। कैसे कि जो केरला स्टेट थी, केरला स्टेट जो है वो कुछ एक्ट के द्वारा, कुछ लॉज के द्वारा उन्होंने इनके मठ पर कुछ रेस्ट्रिक्शंस लगा दी। अब वो रेस्ट्रिक्शन ऐसी थी जो कि आर्टिकल 26 का हनन कर रही थी। तो पालकीवाला जी ने कन्विंस किया kesvananda bharti जी को, उन्होंने समझाया कि आप पिटीशन फाइल कर सकते हैं इस केस के लिए। तो उन्होंने पिटीशन फाइल की kesvananda bharti जी ने, और वो पिटीशन, पिटिशनर बन गए इस केस में, याचिकाकर्ता बन गए। अब इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने पिछला जजमेंट दिया था golaknath case में वर्सेस स्टेट ऑफ पंजाब 1967 का जो केस है उसको रिव्यू किया। अमेंडमेंट 24, 25, 29 जो पार्लियामेंट लेकर आई थी उनको रिव्यू किया। अब देखते हैं, अब golaknath case में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था, क्लियरली मना कर दिया था कि फंडामेंटल राइट को चेंज नहीं कर सकती पार्लियामेंट, उसके पास कोई ऐसा राइट नहीं है, ठीक। फिर चलते हैं 24 अमेंडमेंट। 24 अमेंडमेंट में पार्लियामेंट अमेंडमेंट में ये कहा उसने कि जो आर्टिकल 368 के अंदर जो प्रोसीजर दिया गया है उसको अमेंड करने का कॉन्स्टिट्यूशन को, उसके द्वारा पार्लियामेंट किसी भी पार्ट को कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंड कर सकती है। ये पार्लियामेंट ने कहा ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट के द्वारा। ट्वेंटी फाइव अमेंडमेंट में क्या हुआ, उसमें ये कहा गया, एक आर्टिकल लेकर आई पार्लियामेंट थर्टी वन सी। थर्टी वन सी में दो प्रोविज़न थे। पहला प्रोविज़न तो था कि अगर कोई ऐसा लॉ लाया जाता है जो डीपीएसपी का आर्टिकल थर्टी नाइन की क्लोज बी और क्लोज सी को इम्प्लीमेंट करने के लिए है, और वो अगर आर्टिकल फोर्टीन, नाइनटीन और थर्टी वन का वॉयलेशन करता है, देन वो वॉइड नहीं होगा, अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं होगा। और अगर वो लॉ वाकई इस आर्टिकल थर्टी नाइन क्लोज बी और सी को इम्प्लीमेंट करने के लिए है, देन वो जुडिशियल रिव्यू से भी बाहर होगा। ये पच्चीसवें संशोधन में कही गई बात। अब आर्टिकल थर्टी नाइन क्लोज बी और सी थे क्या? तो दोस्तों जो इसकी क्लोज बी थी, क्लोज बी बात करती है कि जो भी भौतिक संसाधन होंगे हमारी सोसाइटी के लिए, जितने भी मटेरियल रिसोर्सेज होंगे, उनका रख रखाव, उनका कंट्रोल जो है ऐसा किया जाएगा कि कम्युनिटी में सभी का भला हो सके, सभी को बराबर मात्रा में बट सके, ठीक है। और आर्टिकल थर्टी नाइन का क्लोज सी ये कहता है कि हमारा जो इकोनॉमिक सिस्टम है वो इकोनॉमिक सिस्टम को ऐसे ऑपरेट किया जाएगा, मतलब उसको मजबूत बनाने में ऐसा ध्यान दिया जाएगा ताकि आम जन को उससे कोई नुकसान ना हो या परेशानी ना हो। ये बात करते हैं बी और सी की, ठीक है। ट्वेंटी फोर्थ अमेंडमेंट हो गया हमारा, ट्वेंटी फिफ्थ हो गया। अब हम चलते हैं ट्वेंटी नाइन्थ की तरफ। तो ट्वेंटी नाइन्थ अमेंडमेंट क्या कहता है कि जो पार्लियामेंट थी, पार्लियामेंट ने स्केड्यूल नाइन को अमेंड किया और उसमें कुछ लैंड रिफॉर्म्स एक्ट डाले, ठीक है। अब नाइन में डाल दिए, अनुसूची नौ में। अब वो तो जो भी उसमें आप वो डालोगे वो जुडिशियल रिव्यू से बाहर हो जाते हैं, लैंड रिफॉर्म एक्ट वगैरह जो भी, क्योंकि स्केड्यूल नाइन बेसिकली इसी के बारे में बात करता है, तो वो भी आउट ऑफ जुडिशियल रिव्यू थे। इन सबको kesvananda bharti case में देखा गया, रिव्यू किया गया। तो ये अमेंडमेंट और golaknath case को रिव्यू करने के बाद सबसे पहले तो kesvananda bharti case में ये कहा गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कि जुडिशियल रिव्यू जो है वो basic structure का पार्ट है। मतलब सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि पार्लियामेंट अमेंड कर सकती है फंडामेंटल राइट को, कॉन्स्टिट्यूशन को, लेकिन basic structure चेंज नहीं हो चाहिए, होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन का। तो यहाँ पर उन्होंने doctrine of basic structure की थ्योरी दी, ठीक है, मतलब मूल ढांचे का सिद्धांत, उसकी थ्योरी दी। अब दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा, जो पच्चीस का पहला प्रोविज़न था कि डीपीएसपी थर्टी नाइन क्लोज बी और सी को इम्प्लीमेंट करने वाले थे और लोग अनकॉन्स्टिट्यूशनल भी नहीं होना चाहिए, उसको उन्होंने अपहेल्ड कर दिया। लेकिन वहाँ भी कह दिया कि कर तो लेना, आर्टिकल फोर्टीन भी वॉयलेट हो जाए कोई बात नहीं, नाइनटीन भी हो जाए कोई बात नहीं, लेकिन basic structure चेंज नहीं होना चाहिए, होना चाहिए। doctrine of basic structure का आपको पूरा ध्यान रखना है।
और दोस्तों अगर हम बात करें basic structure की, ये जो टर्म है ये टर्म कॉन्स्टिट्यूशन में कहीं भी डिफाइन नहीं की गई है, ठीक, और ना ही ये कोर्ट द्वारा डिफाइन की गई है, ना ही सुप्रीम कोर्ट द्वारा डिफाइन की है। बस इसको केसेस पर छोड़ दिया गया है, जैसे जैसे केसेस आएंगे वैसे वैसे इस टर्म को डिफाइन कर दिया जाएगा कि basic structure की टर्म में क्या क्या चीज़ आती हैं। ये कोई एक लिमिटेड टर्म नहीं है, बहुत ही ब्रॉड टर्म है। और इसमें हम देखें तो सुपरमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन होगा, ठीक, और जो सिस्टम है टोटल ये रिपब्लिकन रहना चाहिए, डेमोक्रेटिक रहना चाहिए। भारत हमारा लोकतांत्रिक देश है, तो ऐसा होना भी basic structure की श्रेणी में आता है। सेक्युलर कंट्री होनी चाहिए, जो कैरेक्टरिस्टिक है कॉन्स्टिट्यूशन का वो सेक्युलर होना चाहिए, और सेपरेशन ऑफ पावर हुआ, और हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो फेडरल कैरेक्टर है, ये सब चीज़ें जो है basic structure के दायरे में आती हैं। तो इस टर्म को कहीं तक भी डिफाइन नहीं किया गया है, बस केसेस पर छोड़ दिया गया है, टाइम टू टाइम जैसा भी होगा। और अगर हम बात करें इस केस की, इस केस की प्रोसीडिंग लगभग पाँच महीने तक चली और लगभग अड़सठ दिन इसका आर्ग्यूमेंट चले। इस केस में आज तक की सबसे ज़्यादा जजों की बेंच गठित की गई थी, जिसमें टोटल तेरह जजेस थे और तेरह जजों में सात छः की मेजोरिटी से जजमेंट पास हुआ था। चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिहत्तर को यह जजमेंट पास हुआ था। मामला kesvananda bharti जी के फेवर में गया, उनकी जीत हुई। आज kesvananda bharti जी हमारे बीच नहीं रहे हैं। May God bless him always. And इसी के साथ हमारा वीडियो ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया है then please like, share and subscribe our channel. Thank you, bye bye, good day.